हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपको हमारे YouTube channel competitive all solution में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मिश्रित भिन्न का जोड़ कैसे बनाया जाता है इसके बारे में चर्चा करते हैं। तो आइए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। यहाँ टॉपिक है मिश्रित भिन्न का जोड़। ठीक है, प्रश्न दिया गया है मिश्रित भिन्न में उनको क्या करना है, जोड़ना है। तो किस प्रकार जोड़ेंगे, तो ये मिश्रित भिन्न और साधारण भिन्न दोनों में एक ही नियम है, बशर्ते इसमें होता क्या है, यह पूर्णांक में दिया गया है। तो पूर्णांक में दिया गया है तो उसको क्या करना है, तो साधारण भिन्न में बदलना है। तो दोनों का जोड़ सेम होता है, चाहे आप साधारण भिन्न का बनाइए या फिर मिश्रित भिन्न, भिन्न का जोड़ बनाइए। इसमें सिर्फ पूर्णांक में दिया है तो पूर्णांक को किसमें करना है, कन्वर्ट यानी बदलना है, तो साधारण भिन्न में बदलना है। तो यहाँ पर लिखेंगे हल। प्रश्न दिया गया है पाँच पूर्णांक एक बटा दो प्लस तीन पूर्णांक चार बटा दो। अब ये पूर्णांक में दिया है तो पूर्णांक में दिया है तो उसको क्या करेंगे हम लोग, तो उसको हम साधारण भिन्न में बदलेंगे। तो साधारण भिन्न में कैसे बदलेंगे भाई, तो देख लीजिए यहाँ पर पाँच दिया है, पूर्णांक एक बटा दो दिया है, तो यहाँ पर दो को पाँच को गुना कर दीजिए तो दो पंचे कितना हो जाता है, दस। ठीक है, दो पंचे दस, चाहे दो पंचे पढ़िए या फिर पाँच दूनी पढ़िए, बात बराबर होता है। तो दो पंचे दस, और ऊपर वाला जो दिया गया यहाँ पर एक, उसको जोड़ देना है। यहाँ पर चाहे कोई भी संख्या हो उसको जोड़ देना है। तो दो पंचे दस और दस एक कितना होता है, ग्यारह, तो लिखेंगे ग्यारह। अब बटा में क्या है, दो, तो हम दो देंगे। फिर प्लस है तो प्लस, सेम प्रोसेस इसमें भी ऐसे ही होगा। यहाँ पर दो दिया है, यहाँ पर तीन दिया है, तो दो तिया छः होता है, तो गुना कर दिए हैं, दो तिया छः, और ऊपर में जो दिया है अंश में चार, तो ऊपर वाला क्या होता है, जुड़ जाता है। तो चाहे तीन दूनी पढ़िए या फिर दो तिया पढ़िए, तो दो तिया छः या छः चार दस, लिखेंगे दस बटा दो। अब आ गया साधारण भिन्न के रूप में। अब साधारण भिन्न के रूप में आ गया है तो क्या करेंगे हम लोग, नीचे वाला जो है हर हो गया, ऊपर वाला क्या हो गया, अंश, यानी अंश बटा हर, अंश बटा हर हो गया। इसमें अब हर वाले को क्या करेंगे हम लोग, एलसीएम लेंगे, यानी कि लघुत्तम लेंगे। तो दो दो का लघुत्तम कितना हो जाएगा, तो दो ही होता है। ठीक है, अब इस दो में हम क्या करेंगे, इन दो से भाग देंगे। तो दो का टेबल कितने बार पढ़ेंगे, जो दो हो जाएगा, तो एक ही बार पढ़ने से हो जाता है दो एकम दो, यानी कि एक बार पढ़ने से। तो एक बार पढ़ने से पूरा पूरा विभाजित हो रहा है, तो एक को ग्यारह को हम क्या करेंगे, गुना कर देंगे, तो ग्यारह एकम ग्यारह हो जाएगा। फिर प्लस है तो प्लस। अब इस दो में जो है, इस दो से हम भाग देंगे, तो दो को कितने बार पढ़ेंगे, तो दो हो जाएगा, दो एकम दो, यानी एक बार पढ़ने से। तो एक को और दस को गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, दस एकम दस। अब दोनों प्लस में है तो जोड़ दीजिए, तो एक जीरो कितना हो जाएगा, एक, फिर एक एक कितना हो जाएगा, दो बटा दो। ये क्या हो गया हमारा आंसर।
अब इक्कीस बटा दो जो प्राप्त हुआ है, आप इसे इस पूर्णांक के रूप में भी लिख सकते हैं आंसर के रूप में, या या इक्कीस बटा दो के रूप में छोड़ सकते हैं। तो इक्कीस में हम दो से अगर भाग देंगे तो इसको हम इस प्रकार भी ले सकते हैं, यहाँ पर या के रूप में लिख देते हैं आपको, या इक्कीस में हम क्या करेंगे, दो से भाग देंगे तो किस कितना प्राप्त होगा, तो दस पूर्णांक एक बटा दो, इस इतना हम लोगों को क्या होगा, प्राप्त होगा। दस दूनी बीस, एक इक्कीस, इक्कीस बटा दो। चाहे आप इसे इक्कीस बटा दो के रूप में भी छोड़ सकते हैं या इसे इस प्रकार भी लिख सकते हैं। तो इस प्रकार क्या करेंगे हम लोग, मिश्रित भिन्न का जोड़ बना सकते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है छः पूर्णांक दो बटा तीन प्लस पाँच पूर्णांक एक बटा दो, इसको भी हल करेंगे। उसी प्रकार हल करेंगे जैसे हम पहला को हल किए थे। छः तिया या तीन छक्के, तो छः तिया कितना हो जाता है, अठारह, अठारह हो गया और दो जोड़ देंगे तो कितना हो गया, अठारह दो बीस, तो लिखेंगे बीस बटा तीन, फिर प्लस दिया है तो प्लस दो पंचे बोलिए या फिर पाँच दूनी बोलिए, तो दो पंचे कितना होता है दस, और ऊपर वाले को जोड़ दीजिए तो कितना हो गया, दो पंचे दस, एक ग्यारह, ग्यारह बटा दो। अब तीन दो को क्या करेंगे हम लोग, एलसीएम लेंगे यानी कि लघुत्तम समावर्त लेंगे। तो तीन दो का लघुत्तम कितना हो जाता है, तो छः होता है। आप लोग ऐसे भी ले सकते हैं, लघुत्तम बना सकते हैं, तीन हो गया, दो हो गया, इसका एलसीएम कितना होगा, तो पहले दो से लगाएंगे छोटे से छोटी संख्या से, तो दो के टेबल में तीन तो नहीं है तो जीरो का तीन उतरेगा, दो एकम दो। अब कितना सा भाग लगाएंगे, तीन से, तीन एकम तीन। अब दोनों को गुना कर दीजिए तो दो गुने तीन बराबर कितना होता है, छः। इस प्रकार भी हम क्या कर सकते हैं, एलसीएम ले सकते हैं। यहाँ पर लिखेंगे छः। अब इस छः में जो है ये जो हर दिया है तीन, तो छः में हम तीन से भाग लगाएंगे तो तीन को हम कितने बार टेबल पढ़ेंगे जो छः हो जाएगा, तो पढ़कर देखते हैं, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, कितने बार पढ़ने से हुआ है, दो बार पढ़ने से, तो दो को अब बीस से गुना कर दीजिए तो बीस दूना कितना हो जाएगा, चालीस, फिर प्लस है तो प्लस। अब इस छः में जो है हम दो से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, कितने बार पढ़ने पर छः होगा, तो दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तिया छः, कितने बार पढ़ने से आया है, तीन बार पढ़ने से हुआ है, तो इस तीन को ग्यारह से गुना कर देंगे तो ग्यारह तिया कितना हो जाएगा, तैंतीस बराबर जीरो को तीन को अब क्या करेंगे, दोनों जो प्लस में दिया है तो जोड़ देंगे, तो जीरो और तीन दिया है तो कितना हो जाएगा तीन, और चार और तीन कितना हो जाएगा सात बट्टा छः, ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर। आप इसे साधारण भिन्न के रूप में छोड़ सकते हैं इतना में आंसर, या इसे आप तिहत्तर में छः से भाग दे करके हम लोग क्या कर सकते हैं, तो इस मिश्रित भिन्न भी के रूप में बना सकते हैं, पूर्णांक के रूप में लिख सकते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है आठ पूर्णांक दो बटा तीन प्लस छः पूर्णांक पाँच बटा चार, उसको भी हल करते हैं और कंसेप्ट को क्लियर करते हैं। देखिए आठ तिया कितना हो गया चौबीस, और दो ऊपर जोड़ दीजिए तो आठ तिया चौबीस दो छब्बीस बटा तीन है तो क्या देंगे तीन, फिर प्लस है तो प्लस। अब छः चौका बोलिए या फिर चार छक्के बोलिए, तो छः चौका या चार छक्के, तो चार छक्के कितना होता है चौबीस होता है। कोना कोने क्या करेंगे गुना कर देंगे तो चार छक्के चौबीस, चौबीस आप पाँच ऊपर जोड़ दीजिए तो चार छक्के चौबीस पाँच उनतीस, उनतीस बटा क्या हो जाएगा चार। अब यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग तीन और चार का एलसीएम लेंगे। जैसे यहाँ पर हम लोग तीन दो का एलसीएम लिए थे, हम लोग क्या करेंगे उसी प्रकार तीन चार का एलसीएम लेंगे। तो कितना हो जाएगा तीन चार का एलसीएम, तीन चौका बारह। अब तीन को कितने बार टेबल पढ़ेंगे जो बारह होगा, तो तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, तीन चौका बारह, यानी कि चार बार पढ़ने से क्या हो गया बारह। तो चार को क्या करेंगे हम छब्बीस से गुना कर देंगे। ठीक है, यानी कि बारह में जो हम तीन से भाग लगाएंगे तो कितने बार पढ़ने से बारह होगा, तो चार बार पढ़ने से, तो छब्बीस को क्या करेंगे हम लोग चार से गुना कर देंगे। ठीक है, यहाँ पर गुना के रूप में लिख दिए हैं, यहाँ पर लिखना जरूरी तो नहीं है लेकिन अपनी सुविधा के लिए लिख दिए हैं। अब देखिए अब बारह में चार से भागा देंगे तो चार को कितने बार पढ़ेंगे जो बारह होगा, तो चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, तीन बार पढ़ने से तो क्या करेंगे ऊपर से हम यहाँ पर गुना कर देंगे, चाहे ऊपर भी देखकर पता कर सकते हैं या यहाँ भी लिख सकते हैं। अब क्या करेंगे छब्बीस को चार को गुना कर दीजिए तो कितना होगा चार छक्के चौबीस का चार, हासिल कितना बच गया उसमें दो। ठीक है, तो चार दूनी आठ, दो दस, तो लिखेंगे हम लोग यहाँ क्या दस लिखेंगे, यानी कि छब्बीस चौका कितना हो जाएगा एक सौ चार, प्लस है तो प्लस देंगे। अब उनतीस तिया कितना होगा तो नौ तिया कितना हो जाएगा सत्ताईस का सात, हासिल दो हो गया, और तीन दूनी छः और दो हासिल हो गया, कितना हो गया आठ। अब जो एक सौ चार प्लस सतासी प्राप्त हुआ है दोनों को क्या करेंगे जोड़ देंगे, तो सात और चार कितना हो जाएगा ग्यारह, हासिल कितना बच गया एक, आठ जीरो जोड़ेंगे तो आठ ही होगा, हासिल एक बचा था तो आठ एक नौ, और फिर एक जीरो का तीन बटा कितना देंगे बारह। इस प्रकार हम लोग क्या कर सकते हैं तो मिश्रित भिन्न का जोड़ बना सकते हैं। आशा करते हैं फ्रेंड्स ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।